अस्सलाम अलैकुम। ओशीन आपकी खिदमत में एक नई पुरअसरार कहानी के साथ हाजिर है। कहानी का नाम है आसीब ज़दा घर। मेरा नाम आयशा है और मैं पाकिस्तान के शहर कराची में रहती हूँ। मैं आपको अपने साथ होने वाला एक सच्चा वाक़या बताने जा रही हूँ। ये बात है 2017 की। हम शिकारपुर से नए नए कराची मुंतकिल हुए थे और यहाँ हमने एक घर किराए पर लिया था जो बाहर देखने में काफ़ी खस्ता हाल था और इसकी हालत अंदर से भी ज़्यादा बेहतर ना थी, मगर हमें कम रेट में मिल गया तो हमने फ़ौरन ले लिया क्योंकि हमारे माली हालात कुछ बेहतर ना थे। गांव में अब्बू की दुकान थी जिससे मुनाफा आना बंद हो गया और गुजारा करना मुश्किल हो गया था, तो हम कराची आ गए थे। यहाँ इन्हें एक फैक्ट्री में मुलाजमत मिल गई थी। मेरी फैमिली में मेरी अम्मी पापा और मेरी दादी ही। घर में तीन कमरे थे, इनके आगे एक बरामदा, साथ किचन, एक वॉशरूम सहन में था। सहन में एक नीम का दरख्त भी था। घर छोटा सा ही था। हमें घर में आए तीन दिन हुए थे। मुझे न जाने क्यों इस घर में बहुत ही घुटन महसूस होती थी। मैंने अपने अम्मी पापा से कहा तो इन्होंने कहा नया शहर है, नया घर है, सेटल होने में वक्त लगेगा। उसी तरह घर में चौथा दिन था और शाम पाँच बजे के वक्त में सहन में बैठी थी जब अचानक मुझे नीम के दरख्त से एक सियाह रंग की बिल्ली उतरती हुई दिखाई दी। वो बिल्ली काफ़ी मोटी और बड़ी थी। वो नीचे उतरी और सीधी मेरी तरफ बढ़ी। मुझे ऐसा महसूस हुआ वो बहुत गुस्से में है। वो मेरे पास आई और गुर्राती हुई इंतहाई गुस्से से मुझ पर ऐसे झपटी जैसे कोई शिकारी जानवर अपने शिकार पर। मैं तो खौफ से चीखने लगी और उठकर अंदर कमरे की तरफ भागी। घर में इस वक्त सिर्फ मैं और मेरी दादी थीं। पापा अपने काम पर थे और अम्मी बाज़ार से सब्ज़ी लेने गई थीं। मेरी चीखें सुनकर दादी भी कमरे से निकल आईं। इन्होंने मुझसे पूछा क्या हुआ तो मैंने इन्हें बताया। इन्होंने सहन में देखा तो वहाँ कुछ भी नहीं था।
मैंने भी देखा तो कोई नहीं था, मगर मैं बहुत डर गई थी और मुझे पूरा यकीन था वहाँ कोई बिल्ली थी। मेरी दादी मुझ पर कुछ पढ़कर फूंकने लगी और समझाने लगी। मैंने अपनी अम्मी और पापा से भी इसका ज़िक्र किया, मगर वो मुझे ही समझाने लगे। फिर इस तरह कुछ रोज़ गुजरे थे कि एक दिन रात के दो बजे थे। क्योंकि गर्मियों के दिन थे इसलिए हम सब बाहर बरामदे में ही सोया करते। रात के दो बजे हमने मच्छरदानियाँ भी लगाई थीं और सब गहरी नींद में थे कि अचानक एक कमरे का दरवाज़ा अंदर से ज़ोर ज़ोर से बजने लगा, जैसे कोई कैद हो और पागलों की तरह दरवाज़ा पीट रहा हो। क्योंकि हम लोग बरामदे में सोते इसलिए कमरों को बाहर से कुंडी लगा देते थे। एक कमरा मेरा और दादी का था और एक अम्मी पापा का, तीसरे में बाकी सामान वगैरह रखा हुआ था और इसमें हम नमाज वगैरह पढ़ते थे। उसी कमरे का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बज रहा था। हम सब जाग गए। पापा ने टार्चा ऑन की तो देखा सब बाहर ही हैं, तो अंदर कौन हो सकता। मैं तो डरने लगी। मुझे वैसे भी यहाँ हमेशा कुछ अजीब सा महसूस होता। मेरे पापा अपनी मच्छरदानी खोलकर चारपाई से उतरे तो मेरी दादी ने इन्हें इंतहाई धीमी आवाज़ में मना कर दिया कि अंदर मत जाना, मगर वो बोले हो सकता है कोई बल्ली वगैरह हो। वो गए और इन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। इन्होंने जैसे ही दरवाज़ा खोला इन्हें बहुत बुरी बू आई, ऐसी कि जैसे कोई सड़ी हुई लाश से आती। इन्होंने अपना नाक बंद डाल कर लिया, लेकिन इस वक्त ये बात इन्होंने हमें नहीं बताई। इन्होंने टार्चा अंदर मारी और कहा कोई नहीं है और दरवाज़ा बंद कर के वापस सो गया। लेकिन मैं तो डर गई थी और मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं बस जो दुआएं याद थी पढ़ती रही और फिर मुझे बहुत देर बाद नींद आ गई। इस रात के वाक़े बाद सबको यकीन हो गया था कि घर में कुछ ना कुछ ज़रूर है। हमने घर छोड़ने का फ़ैसला भी कर लिया था, लेकिन अब हम पूरे महीने का किराया अदा कर चुके थे और इतने कम किराया में इतनी जल्दी किसी और घर का मिलना भी मुश्किल था, तो हमें एक महीना तो यहाँ गुजारना था। फिर एक रात एक ऐसा वाक़या हुआ जिसके बाद मेरी हालत बहुत बुरी हो गई। इस रात तेज़ बारिश थी। मैं अपनी दादी के साथ सोई थी। मुझे इस रात वैसे भी बहुत डर लग रहा था, इसलिए मैं अपनी दादी से लपट कर सोई थी। इस वक्त शायद रात के ग्यारह बजे थे।
अम्मी पापा अपने कमरे में, तो यह कौन था? मेरा तो ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। जिसने हाथ पकड़ा वो कोई बहुत मजबूत हाथ था। इसने मेरे हाथ को दबाना शुरू कर दिया। मेरा गला खुश्क हो गया। न जाने मैं कितनी चीखने की कोशिश कर रही थी मगर हलक से आवाज़ निकल ही नहीं रही थी। और फिर अचानक से ही जिसने मेरा हाथ पकड़ा था छोड़ दिया। मैं तो खौफ के मारे दादी से लपट गई। इस वाक़े के बाद मुझे तीन चार दिन बहुत शदीद बुखार रहा। मैंने सबको बताया था कि मेरे साथ क्या हुआ है, तो इन्होंने बस यही कहा कि कोई ख्वाब देखा होगा या बस कभी कभी वहम हो जाता है, मगर अम्मी पापा और दादी भी अंदर से डरे हुए थे। इनके साथ भी कुछ वाक़यात हो चुके थे, मगर वो मुझे इसलिए नहीं बता रहे थे कि मैं डर ना जाऊं। हमें अब इस घर में बीस दिन हो गए थे और मैंने अक्सर अपने कमरे में खून के छींटे देखे थे और एक काली बिल्ली तो मुसलसल नज़र आने लगी थी। आसपास के हमसायों ने भी मेरी अम्मी को बहुत सी बातें बताई जो कि इन्होंने मुझे बहुत बाद में बताएं। ये जुमे का दिन था। ज़हर की नमाज का वक़्त हुआ था। अम्मी तीसरे कमरे, जिसको हम नमाज वाला कमरे कहते, वहाँ से अपने नए कपड़े उठाने गईं। इन्होंने पिछले हफ्ते ही तीन नए सूट सिलवाए थे। इन्होंने सोचा हुआ था कि जुमा के दिन ही ज़ेब तन करूँगी। मैं बाहर सहन में बैठी एक नावल पढ़ रही थी और दादी बरामदे में थी कि अचानक अम्मी की चीखने जैसी आवाज़ें आईं। मैं फ़ौरन अंदर की तरफ भागी। दादी भी उठकर अंदर की तरफ बढ़ी। हमने अंदर जाकर देखा तो मेरी अपनी आंखें हैरत से फटी रह गईं। अम्मी के तीन नए सूट टुकड़े टुकड़े हुए पड़े थे, जैसे किसी ने बहुत गुस्से में इन्हें कैंची से काटा हो। इन पर बहुत सारे खून के धब्बे भी थे। अम्मी तो ये देखकर रोने लग गई। मैं और दादी भी बहुत परेशान हो गईं। दादी इन्हें चुप कराने लगी। मैंने देखा कि कपड़ों पर बहुत सारे छोटे छोटे बिल्ली के बाल भी हैं। अम्मी काफ़ी देर रोती रही। मैंने इन्हें कहा, अम्मी मैंने तो पहले ही कहा था यहाँ ज़रूर कुछ ना कुछ है, मगर आप लोग मेरी बात सुनते ही कहाँ हैं।
इस दिन शाम को जब अब्बू घर आए तो अम्मी ने इन्हें सारी बात बताई और इन्हें जल्दी से जल्दी नया घर ढूंढने को कहा। अब्बू ने भी वादा कर दिया और फिर महीना पूरा होते साथ ही हमने वो घर खाली कर दिया और एक नई जगह आ गया। लेकिन जिस दिन अम्मी के कपड़े कटे हुए मिले थे और हमने घर खाली करने का पक्का इरादा कर लिया था, इस दिन से रोज़ रात को हमारी नमाज वाले कमरे का दरवाज़ा कोई अंदर से इतनी ज़ोर ज़ोर से बजाता जैसे कि कोई कैदी। ऐसा लगता दरवाज़ा टूट जाएगा और ऐसा मुसलसल छः सात दिन होता रहा, लेकिन हम में से किसी की इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि दरवाज़ा खोल कर देखें। मेरी दादी की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लगी थी और तो और जिस दिन वो घर खाली कर रहे थे इस दिन भी बहुत अजीब वाक़े रौनमा हुए। हमारे सहन में कोई दस बारह काली बिल्लियाँ जमा हो गई थीं और बार बार अजीब आवाज़ें निकाल रही थीं और कभी कभी आपस में लड़ने लग जातीं। लेकिन वो घर खाली करने पर हमने तो खुदा का लाख लाख शुक्र अदा किया, नया घर अच्छा था। यहाँ हमारे साथ कुछ ऐसा वैसा नहीं हुआ। फिर मुझे मेरी अम्मी ने बताया कि साथ वाली पड़ोसन आंटी ने इन्हें बताया था कि बहुत पहले वहाँ एक सिख फैमिली रहती थी, दो मियाँ बीवी और इनकी एक बेटी थी। इस आदमी को शराब की लत थी और वो अपनी बीवी को बहुत मारता था और अपनी बेटी पर भी तशद्दुद करता था। कभी कभी अपनी बीवी और बेटी को घर से निकाल दिया करता था। वो दोनों बहुत तंग थीं और एक दिन इसके शौहर ने नशे की हालत में रात के वक्त बीवी और बेटी को कमरे में बंद करके आग लगा दी। आसपास के लोग शोर सुनकर आए और आग बुझाने की बहुत कोशिश की, मगर दोनों ही जलकर मर गईं और वो खुद भाग चुका था। कुछ दिनों बाद इसे भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। फिर कुछ अरसा तो घर खाली रहा। फिर इस आदमी के भाई ने ही कुछ काम वगैरह करवा कर किराया पर दे दिया। दो साल पहले वहाँ एक नया शादीशुदा जोड़ा रहने आया, मगर इन्हें दो महीने ही हुए थे कि इनकी भी शायद सिलेंडर फटने या लीक होने की वजह से जलकर मौत हो गई।
इन आंटी ने यह भी बताया कि अक्सर घर में से रात को दरवाज़ा बजने की आवाज़ें आती थी और कभी कभी किसी औरत के रोने की आवाज़ें। कभी तो गली में खेलते बच्चों ने भी बताया कि इन्हें वहाँ कुछ अजीब व गरीब चीज़ें दिखाई देती हैं। जिस दिन से वो औरत और इसकी बेटी मरी थी, तीन बाद ही इस घर में ऐसे वाक़यात होना शुरू हो गए थे। और भी काफ़ी हमसाइयों ने मेरी अम्मी को इस बारे में बताया और तो और मेरी अम्मी ने यह भी बताया कि जिस रात मेरा हाथ किसी ने पकड़ा था उसी रात बारिश में वो रात को उठ कर वाशरूम जा रही थी। इन्होंने देखा कि सहन में नीम के दरख्त के नीचे एक गंजी औरत बैठी है जिसने काला लिबास पहन रखा था। वो रो रही थी। अम्मी इसे देखकर फ़ौरन आयतल कुर्सी पढ़ने लगी और वापस आकर सो गईं और इस बात का ज़िक्र इन्होंने सिर्फ अब्बू से ही किया। तो अब्बू ने इन्हें बताया कि कल रात को मैंने भी दरख्त के नीचे एक छोटी सी लड़की को देखा जो गेंद से खेल रही थी। पहले इन्हें लगा शायद आयशा है, मगर वो तो बहुत छोटी थी। वो तो गांव में भी अक्सर ऐसी चीज़ों को देख चुके थे, इसलिए वो भी चुपचाप अंदर आ गए थे। अम्मी ने यह भी बताया कि एक दिन वो नमाज़ पढ़ रही थी तो एक बच्ची कमरे में आई और इनसे ज़रा फासले पर बैठकर इन्हें इंतहाई गुस्से से घूर रही थी, मगर इन्होंने ध्यान नमाज में लगाए रखा और जब तक वो नमाज से फारिग हुई वो लड़की गायब हो गई थी। और मेरी दादी ने तो जो बातें बताई इन्हें सुनकर हमें बहुत हंसी भी आई। दादी के कहना था कि वो इशा की नमाज पढ़कर सोने लगी थी कि बिजली चली गई और एक औरत कमरे में आई। अंधेरा तो वो समझी मेरी अम्मी ही। दादी ने इनसे कुछ पूछना था कि वो पहले ही बोल उठी, तुम्हें पता है वो कहाँ गया है? इस औरत की आवाज़ काफ़ी भारी थी और इसने पंजाबी ज़बान में पूछा था। दादी समझ गई ये मेरी अम्मी तो नहीं है, तो दादी ने भी इसे जवाब दिया, हम वो बाज़ार गया हुआ है, थोड़ी देर तक आ जाएगा। ये सुनकर वो औरत उल्टे कदम ही वापस चली गई। की ये बात सुनकर काफ़ी हंसी भी आई। और एक दिन तो दादी सोई हुई थी कि किसी छोटी बच्ची ने इन्हें आकर जगा दिया और बोली, मुझे भूख लगी है, खाना दे दो। दादी ने कहा कि किचन में जाकर खा लो, पड़ा होगा, मुझे नींद आई है, दोबारा ना जगाना।
इस घर ने हम सब को ही खौफ में जकड़ लिया था और वो घर छोड़ने पर हमने खुदा का लाख लाख शुक्र अदा किया कि हम वक्त पर वहाँ से निकल आए।